नमस्कार YouTube चैनल N Universe 2 में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियों बात करेंगे कोप और ड्रेक पैटरन के बारे में कोप और ड्रेक पैटरन वैसे तो स्प्लिट पैटरन की तरह ही होते हैं उसकी तरह सिमिलर होते हैं लेकिन इसमें जो पैटरन होता है वो बड़े साइज का होता है जब हमें बड़े साइज की कास्टिंग बनानी होती है तब पैटरन बहुत भारी हो जाता है जिससे एक ओपरेटर के दुआरा इसको हैंडल करना बहुत मुश्किल हो जाता है इसी कांड से pattern को दो पार्ट में बनाते हैं और जिने हम अलग-अलग molding box में उनको रखते हैं और mold के complete होने के बाद उन दोनो molding box को assemble करते हैं उन patterns को निकालने के बाद और mold cavity जिससे complete हो जाती है मतलब pattern का एक part drag और दूसरा part cope में बनता है जैसा पिस diagram में देखें कि अलग-अलग ये drag pattern है ये cope pattern है दोनों एक metal या wood plate पर बने हुए है और इन में क्या होता है कि riser runner या कह सकते हैं कि gating की arrangement भी साथ की साथ इसमें बनी होती है और इस परकार एक बड़े size के mold को असानी से handle करते हैं अलग-अलग molding box में और इसमें हम कह सकते हैं कि cope और drag pattern की मदद से molding box के cope और drag part में अलग-अलग mold बनाया जाता है और pattern को remove करने के बाद बाद में उन्हें assemble करते हैं ताकि हमारी mold cavity complete हो जाए अगर हम इसकी applications की बात करें इसका प्रयोग flange pipe में किया जाता है JCB head के water jacket को बनाने किया जाता है host pipe coupling के लिए इसका प्रयोग किया जाता है complex shape की casting बनाने के लिए प्रयोग करते हैं जब हमें बड़े size की casting बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में डिसकस किया कॉप और ड्रैग पैटरन के बारे में अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं सेर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ स्टूडेंट्स के साथ और एनी निवर्श डबल टू को सब्सक्राइब करना ना भूलें जल्दी हाजर होतें एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब रहे